हेलो फ्रेंज आज मैं आपको टाइम रेनगेट यह मुवी एक्स्प्लेंग करने वाला हूँ यह टाइम ट्रावल मुर्डर मिस्ट्री मुई है इसमें दो कार्केटर हमारे एक कॉप और एक टीचर यह दोनों अपनी प्रेमिका को बचाने के कोशिश करते है यह दोनों अलग-अलग टाइम पेरेन में होते है पर फिर भी अपने ड्रीम्स के थ्रू कम्यूनिकेट कर सकते है तो चली इस अमेजिंग मुवी को एक्स्प्लेंग करने स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम यह 31 दिसेंबर दिखाय जाता है एक स्टीट पर होते है जहां वो आने वाल होते है जब किम उसको स्पॉट करता है तो दूसरी तरफ से भागने लग जाता है किम उसके पास पहुश नहीं सकता किम का जो कोवर कर होता है वो एक जगा पर उसे पकड़ लेता है किम जब वहाँ पहुचता है तो इन दोनों में हतापाई हो रही होती है जो कलपरिट था इसके पास गन भी होती है किम इसमें जखमी हो जाता है इसे अब होस्पिटर में ले जाया जाता है अब मैं आपको 1982 में क्या हुआ था ये बताता हूँ यहाँ में Big और Suhan दिखते है Big और Suhan ये दोनों टीचर है आज 31 है और सब celebration हो रहा है तो Big Suhan को एक ring देता है क्या वो उससे शादी करेगी ये उससे पूचता है ये इसके लिए हाँ कर देती है ये जब सब हो रहा होता है तब सुवान की बैग लेकर एक आदमी भाग जाता है बिग भी उसके पीछे बैग लेना चाता है जब वे इसे पकड़ लेता है तो इसके पास चाग होता है जिससे बिग को इंजोर कर देता है 2050 में कीम अब होस्पिटल में है वो अब ठीक हो चुका है वो में उठता हुआ दिखता है और हमसे कहता है उसी रात मेरा सब कुछ बदल गया मुझे ड्रीम्स आना शुरू हो गया मेरे सबनों में एक आदमी मुझे दिखने लग गया ये बिग ही उसे दिख रहा होता है अब हमें 83 में बिग और सुवान दिखते है पीक इसका आवाज रेकॉर्ड कर रहता है ये जो बाते करती है ये सब रेकॉर्ड कर लेता है जब सुवान उसे पूछती है कि ये तुम क्यों करते हो तो वो कहता है कि हमेशा के लिए इस टाइम को में फ्रीज करना चाहता हूँ जब तुम किसी time को record कर लेते हो तो हमेशा तुम्हारे साथ ही रहता है इन दोनों की relationship बहुत ही beautiful होती है अवे शादी करने वाले होते है तो एक घर बाय कर रहे है जो घर वो लेने वाले होते है उसके वराणे पर वो बेटते है वहां का sundown जो होता है ये देखते है बिक फिर कहती है जब तुम मरते हो तो तुम्हारी जो next life है ये सब तुम्हें दीखने लग जाती है जब तुम मर जाते हो तो ये सब भूल जाते हो फिर से तुम्हारा जब jam होता है तो तुम्हारी जो better half थी, यानि कि तुम्हारी प्रेमी का, इसे फिर से तुम ढोडने लग जाते हो, तो यह कुछ भी याद नहीं रहता, वो कहती है कि अगले जनम में मैं फिर से इसे face के साथ तुमसे मिलने के लिए आउंगी, बिक ने उसे कहा होता है कि अगले जनम में मु प्रेमी का इसे कहता है, इसके वाइफ को मारा था, पर यह भी इसके पीछे पड़ गया था, एक दिन इसने उसे पकड़ी लिया था, पर इसे पकड़ नहीं पाया उसके कंदे पर इसने गोली शुट की थी, क्या वो अभी भी जिन्दा है, इसके लिए वो हर आदमी का कंदा चेक करता है हमें फिर से बीक दिखाया क्या है, वो सुवान के साथ रेस्टोरन में आया हो होता है, वहाँ बीक के स्कूल के बच्चे जुवा खेल रहे होते हैं, यह इसे देखते हैं, पर उन्हें लगता है कि यह चेक करने के नहीं आएगा, पर बीक वहाँ पहुच जाता है वहाँ एक शरारिती लड़का होता है, इसे हो पकड़ लेता है, नेक्स दिन इसे पनीश करता हुआ हमें बीक दिखता है, यह लड़का उसे बुच्चता है कि बाकी टीचर्स तो इतने सिंसर नहीं है, वो इतना आटेंशन तो नहीं देते, वो गहता है कि मैं वैसा नहीं ह हो रहा है पर उस दिन वो रेडियो सुनता है जो रेडियो जौकी होता है वो कह रहा होता है वो कहता है कि हमारे टीचर ने प्रेडिक्ट किया था कि 2015 में exactly इसी डेट पर स्नो आने वाला है इसका नाम जब वो बताता है तो यह बीक ही होता है बीक भी अब सबने में कीम को यहाँ पर जो बच्चा बिठा होता है, वो 2015 में रेडियो जॉकी बन जाता है, इसी वज़े से रेडियो उपर किम को यह सब सुनाई दिया गया था, बिक और भी फ्यूचर के बारे में बाती करता है, जो स्मार्टफोन होते हैं, इसका डिस्क्रिप्शन उने देता है, कोई पर भी इस पर बिलिव नहीं करता, किम भी अपने फ्रेंड को जो सब हो रहा है, यह सब कोछ बदाता है, उसका फ्रेंड भी उस पर बिलिव नहीं करता, किम जब एक केस की इंवेश्टिगेशन कर रहा होता है, और CCTV कामेले देखता है, तो वहां उसे सुवान दिखती है, अबड़क करने वाला कोई क्रिमिनल है, ये फिर उसे जब पुलिस टेशन में लेकर आते हैं, तब इन्हें पता चलता है कि ये डिरेक्टिव है, ये सब क्यांग देख रहा होता है, अब 2015 की सुवान को पता चल चुका है, कि ये डिरेक्टिव है, तो ये सब अब डिनर के लि में होती है, तो उसके वाइस प्रेजिलन से पुछती है, कि क्या इस सुवान का नाम अलग था, तो इसे वो कन्फर्म करती है, इसे आप सुवान भी इसमें सब में इंट्रस्टेड हो जाती है, इसमें 1983 की सुवान जो टीचर थी, ये वो देखती है, इन दोनों का चेहरा से इसमें होता है, ये सब वो कीम को दिखाती है, कीम कहता है, कि इसके बारे में मुझे इन्वेस्टिकेशन करने पड़ेगी, ये सब करने के लिए मुझे टाइम लगेगा, तो क्या हम फिर से मिल सकते है, इंडारिकली कीम सुवान को टेट पर पूछ रहा होता है, इसके इसका होता है, इसका मर्डर हो चुका था, सुवान का मर्डर हो चुका है, ये अब वीक को अपने समने में पता चल जाता है, ये इससे बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है, 1983 में Swan जब अपने स्कोल में होती है तो आज बहुत ही देर हो जाती है जब वो लैब में जाती है तो वहाँ एक लड़की होती है उसका पर काजबर पर जाती है और उसकी वज़े से वो injured हो जाती है Swan उसे पाउं जाती है वो से मलम पट्टी वगरा करवाती है इस लड़की से पूछने के बाद वो लड़की कहती है कि हाँ भूक लेने की लिए आई थी मुझे लगा यहाँ कोई है तो मैं चेक करने के लिए आई तो मैं इंज़ूर हो चुकी हूँ यह फिर से कहती है कि मैंने किसी को यहाँ देखा था अब बीक को पता चल चुका है कि सुवान मर सकती है उसने ड्रींस में देखा है तो कल वो फिर से अपने स्कूल में सुवान से मिलने के लिए आता है वो सुवान से बुशता है कि आज तुम्हारा प्लान क्या है यह कहती है कि मैं तुम्हें अपना प्लान नहीं बता सकती यह कहता है कि ऐसा क्या प्लान है यह बहुत ही ज़ादा इंसिस्ट करता है तो यह उसका प्लान बता देती है यह आज वेडिंग डेस देखने के लिए जा रही होती है बीक कहता है कि मैं भी तुम्हारे साथ आउंगा सुहान मानती नहीं कहती है कि आफशकोन होता है तुम मुझे वेडिंग से पहले वेडिंग डेस में नहीं देख सकते है बीक इसके लिए कुछ भी नहीं कर सकता बीक जब फ्यूचर के बारे में बता रहा था तो उसने एक मैच के बारे में भी कहा था तो फ्यूचर में होने वाली है उसका जो स्टुडेंट था ये सब वो सुन रहा था जब स्टुडेंट ने मैच देखी तो बीक ने जो स्कोर प्रिजिट किया था ये ही स्कोर आया अब बीक को 100% मालूम हो जाता है के जो सबने है ये कोई illusion नहीं है जो सब हुआ था वो सचमुच में हो रहा है जो case file क्यांग ने कीम को दी थी इसमें बहुत सारी चीजे उसने देखी थी इसमें worker की strike होने वाली है ये भी बीक को पता चल जुगा था जब बाहर आया तो ये हो रहा था अब ये 100% sure हो जाता है बीक ने file में देखा था ये एक जोवारी था उसने swan को मार डाला था उस जोवारी को फिर बीक धुडने लग जाता है एक जगा पर आता है उसका नाम लेता है ये जोवारी फिर वहाँ से भाग जाता है बिक उसका पीछा करता है पर इसे ढोड नहीं पाता ये जुवारी भागते भागते सुवान से टकरा जाता है सुवान के पास बहुत सारे पैसे होते है ये वो देख लेता है सुवान एक जगा टोयलेट में जब आती है उसका पीछा करकते-करते ये वहाँ पहुच जाता है इसके बाद ये जुवारी जब बहार निकलता है तो बीक से ये टगराता है इसके हाथ खुन से रंगे होते है और सुवान की पर्स इसके पास होती है बीक डर जाता है, एक सुवान को देखने के लिए जाता है तो सुवान मरी पड़ी हुई होती है जो जुवारी था, उसे नेग्स दिन पुलिस पकड़ लेते है बीक भीवा हुता है, बीक ये सब जब देख रहाता है तो ये उसके स्टूड़न के ही फादर होते है यह वाइस प्रेसिडंट उसे खेहती है कि हमने अपना स्कूल का नाम बदल दिया था क्योंकि यह एक बड़ी फायर हो चुकी थी यहां बहुत सारे बच्चे भी मर गए थे इसकी exact date विग रहा है वो सब कुछ उसे बता दिये जो यह सब information है यह सुवान फिर कीम को दे देती है यह जब चेक करते है कि उस फायर में कौन से बच्चे मरे थे तो उन्हें पता चलता है कि 1983 की सुवान जो थी उसके ही सब classroom के बच्चे इसमें मर चुके थे यह इने बहुत ही suspicious लगता है यह जब बात करे होते हैं तो हमें दिखता है कि क्यांग इन दोनों पर नज़र रख रहा है हमें पता है कि बिग हमेशा audio recording करता है तो इसके जो सब recordings होती है यह अब क्यांग के पास है क्यांग जो है यह बिग के related है जो सब किम को मालूम हो रहा यह सब चीजे अब बिग को दिख रही है बिग फिर इस मर्डर के investigation में लग जाता है किम फाइल्स में देखता है कि जो गैमलर था वो real killer नहीं था क्योंकि वो मरने के बात भी एक murder हुआ था अब बिग को पता चल चुका है तो इस investigation में लग जाता है कि real murderer कोन है जब बिग इ investigation बिग करता है इस सब की उसने recording की थी यह recording के पास है जो fire होने वाली थी जिसमें सब बच्चे बनने वाले थे इसके बारे में अब बिग को मालूम है बिग को पता है कि जो real killer है वो वहाँ आया होगा वो सब prepare करता है उसे पकड़ना चाहता है जो वह वहाँ पहुशता है त तो उस killer को जाने देता है यह आग तो लग चुकी थी पर इस आग के बारे में उसे जल्दी पता चल गया था तो यह जो room है यह जलने से बच जाता है जो future है यह अब change हो गया है यह किम को दिखता है जिस building में आग लग गी थी अब आग नहीं लगी है बिग जहाँ आग लग थी यह उसके पास थी यह रिंग उसने वहाँ के clock में रख दी थी किम फिर 2015 में उस जगा पर जाता है जब वो clock में देखता है तो वहाँ actual में वो ring पड़ी हुई होती है किम swan को call करता है और जो fire थी वो कभी लगी ही नहीं थी यह good news वो swan को देता है यह दोनों आज म उखाई में मिल गई थी जब पूली स्टेशन में आता है तो swan के गाड़ी का जो camera होता है इससे कुछ video tape मिलती है इस video tape में होता है जो marks वाला आदमी है इसने इसकी गाड़ी रोग दी थी इसने swan को पकड़ लिया था और उसने उसे मार डाला है यह हमें इस video tape में दिखता यह देखकर किम रोने लग जाता है और फिर से 1983 दिखाया गया है और big school में होता है उसके पास एक लड़की आती है यह वही लड़की है जिसका पेर काचपर बढ़ा था और यह injured हो गई थी सुवान ने उसकी मलम पट्टी की थी तो सुवान का handkerchief इसके पास होता है यह वह बिक को मालूम होता है कि इसका वह murder होने वाला है यह फिर desire करता है कि इस पर वह नजर रखेगा जिस exact time पर होने वाला होता है तो वहाँ पहले ही पहुँच जाता है लाब में चुपा होता है यह लड़की वहाँ आती है killer फिर mask पहन कर वहाँ पहुच जाता है वहाँ फिर वो गैस क्रेड करता है जिसे लड़की unconscious होजाती है Big भी unconscious हो सकता है इसलिए वह वहाँ से बाहर निकलता है और खेकी टोरता है जो killer था ये सब देखता है और वहाँ से भाग जाता है Big का student जो गैमलर का बच्चे है इसे सब बच्चे तकलिफ देते इसके father murderer है, इसलिए इसे bully कर रहे होते है Bik इसे बचा लेता है, वो कहता है कि इसके father murderer नहीं थे यह बचा surprise होता है, कि Bik ऐसा क्यों बोल रहा है, इसे क्या मालूम पड़ा है इसके बाद next scene में Bik को arrest करने के लिए police आते है Bik से police कहते है कि जो मास था, जो हर crime scene पर हमें मिला था वो तुम्हारे death पर हमें मिला है, इसे suspect कर रहे होते हैं कि यही killer है Bik फिर वहाँ से खिड़ी तोड़ता है और भाग जाता है यह जब भाग रहा होता है, तो जो उसका student है, इसे help करने के लिए motorcycle लेकर आता है यह दोनों फिर वहाँ से भाग जाते है, अब हमें face से पीक दिखता है, वो अपने student से बात कर रहाता है वो कहता है, तुम्हारे father killer नहीं है, जो सब बाते हैं, उसे explain नहीं कर सकता पर उसने audio record करकर, यह सब बाते कही है, यह सब recording वो इस student को दे देता है इसका मदलब, किम का 2015 में जो boss है, जिसका नाम क्यांग है, यही यह student है Big अपने student को कहता है, कि और एक लेड़ी है, जिससे तुम बजा सकते हो उसकी location सब को जो उसे दे देता है अब नेकसिन में हमें किम दिखाया जाता है, और उसका friend उसे कुछ दिखा रहाता है वो उसे कहता है, कि किलर की गाड़ी हमें दिखी थी उस गाड़ी में tracking device है, और इससे हमें पता चला है, कि यह गाड़ी अभी भी वही है किम फिर killer को ढूणने के लिए निकर बढ़ता है हमें दिखता है कि जो 2015 की swan है, यह अभी भी जिन्दा है और एक underground bunker में वो बेठी हुई है वहाँ पे जो killer है, वो भी मोजूद है swan को जो पहुशाता है, तो एक chair लेती है और killer wahr के सर में डाल देती है killer wahr हो बंकरकर वहाँ से भागने लग जाती है यह जो डोर होता है, किड माः किक करके उसे open कर देता है यह भी इसके पीचे फीचे भागता है killer wahr के morning एक phone से swan call लगाती है यह call वो कीम को लगाती है किम कहता है कि मैं भी वही आ रहा हूँ मैं हॉंकिंग कर रहा हूँ मैं तुम्हें ढोण सकता हूँ सुवान जब रस्ते पर आती है तो किम फिर उसे स्पॉट करते है उसके पास हो आने वाला होता है पर यह रस्ते पर होती है तो एक गाड़ी इसी कुचल देती है इस एक्सिडन्ट से अभी अमर जाती है इसके बाद फिर सुआ ने जिस मोबाईल से किम को कॉल किया था इस मोबाईल किसे investigation करना किम स्टार्ट कर देता है यह जो नमबर होता है यह evidence से होता है Kim को फिर Kang पर शक जाता है जो evidence होते है इसको Kang ही access कर सकता है Kang की killer है ऐसा उसे लगता है वो फिर Kang के गर पहुत जाता है Kim उसके गर पर जाकर जब देखता है तब killer को ढूँने के लिए बहुत सारा study उसने किया होता है Kang की जब वो family photo देखता है तो उसकी वाइब जो थी यह B.K. स्कूल में थी किम फिर घर से बाहर निकलता है तो कैंग बहा जाता है किम कैंग से कहता है कि यह जो मर्डर हुआ था यह बहुत लग तरीके से हुआ था यह जो मर्डर है यह यह रियल मर्डरर ने नहीं किया है 2015 के सुवान को जिसने अगवा किया था ये कैंग था ये कैंग से पुछता है कि उसने क्यों किया था कैंग फिर कहता है कि बीक हमें बताता था कि वो फ्यूचर देख सकता है वो ड्रीम्स देख रहा है जब मैंने हमारे पिरेड में तुमें देखा अगर मैं तुम्हारे जरीय फिर से उसे दिखा पाता कि killer जो है ये अभी भी जिन्दा है तो वह कभी भी इस investigation को drop नहीं करता तुम भी हमेशा killer को ढूनते रहते क्यांग का इसके बीचे अलग motivation होता है इसकी जो wife थी इसको भी killer ने मारा था क्यांग इस murder की जब investigation कर रहा था तो उसे murder weapon मिल चुका था इसे murder weapon मिल चुका है तो killer ने इसे blackmail करना start कर दिया इसकी wife वो अगवा कर लिया और ये murder weapon उसे लानी के लिए बोला जब क्यांग ये weapon उसे देने के लिए गया तो इसकी wife को उसने मार डाला क्यांग ने killer पर गोली चलाए पर उसके कंदे पर लगी वो मरा है या नहीं ये क्यांग को नहीं पता क्यांग killer से obsessed हो चुका था तो उसे जो investigation है ये continue चलनी चाहिए ऐसा लग रहा था इमको अगर लगा कि killer अभी भी जिंदा है तो investigation continue चल दी रहेगी जो killer है वो पकड़ा जाएगा ये सब होना चाहिए इसलिए swan को क्यांग ने abduct कर लिया था क्यांग कहता है कि swan को मैं मारने नहीं वाला था मुझे सिर्फ तुमें दिखाना था कि वो मर चुकी है रोड पे जो accident हुआ ये बहुत गलत चीज हो गए कैंग फिर कीम के पास आता है और अपने teacher बीक को एक message देता है उस date पर बीक को अपने school नहीं जाना है क्योंकि वहाँ killer है अगर बीक school पर जाएगा तो killer उसे मार देगा ये message उसे दे कर जाता है कैंग बीक को ये भी कहता है कि मुझे तब मार डालना अगर तुम मुझे तब मार डालोगे तब मैं इस case से अपसेस नहीं हो जाओंगा मैंने जो murder किया है ये मुझे से नहीं होगा अब हमें दिखता है कि वीक को ये सब message मिल चुका है इस रात बहुत ही बारिश हो रही होती है ये कैंग का message सुनता तो है पर इसे ignore कर देता है वो अभी भी school में जाने वाला है बीक जो है ये young kang के साथ यानि कि उसके student के साथ एक जगा पर चुपा होगा था वो रात में वहाँ से निकल जाता है वो school में आ जाता है वो school में आने के बाद हमें पता चलता है जो killer है ये उनका ही biology teacher है इस बार बीक ने भी अपने साथ mask लाय होता है biology teacher और बीक ये दोनों अब एक दुसरे को मारने लग जाते है बीक उसका गला दबार होता है और फिर उसे बुचता है कि ये सब तुमने क्यों किया था ये biology teacher कहता है ये मुझे drugs की आदत थी है chemistry lab से मुझे ये सब मिल जाता था swan chemistry की teacher थी तो इसने ये सब देख लिया था swan ने देख लिया आये तो उसका job भी जा सकता था इसलिए swan को इसने मार डाला था एक student थी जिसने भी ये सब देख लिया था इसको भी माननी की कोशिस ने की है ये biology teacher फिर एक चा को लेता है और इससे बीक को मानने वाला होता है तभी वहाँ young kang आ जाता है kang फिर biology teacher को खिटकी से बाहर फेक देता है biology teacher जिस लड़की को मारने वाला था kang वो सही है या नहीं ये देखने की ले जाता है वो कुछ भी हट नहीं होई होती बीक वहाँ से बाहर निकल रहा होता है तो biology teacher फेसे उपर आ जाता है वो एक चा को लेता है और बीक को मार देता है बीक और biology teacher अब दोनों एक दुसरे से बहुत ही जगरते है ये एक दुसरे को मारते मारते टेरेस पर आ जाते है यहाँ बहुत जादा बारिश हो रही है बीक के पास एक handcuff होता है इस handcuff से इस biology teacher को पकड़ लेता है उसे घसीटता घसीटता एक पोल के पास लेकर जाता है यह जो पोल होता है यह lightning को capture करता है इसे मालूम होता है कि आज बीजली इस पर गिरने वाली है यह killer को वहाँ से बान देता है और यह बीजली उस पर गिर जाती है यह killer slash biology teacher यही मर जाता है क्यांग बीज को देखने के लिए आता है पर इसी terrace पर बीज भी मर जाता है जिस लड़की को क्यांग ने अब बचाया था यही उसकी wife बन जाती है अब मैं next scene में फिर से 2015 दिखाया जाता है कीम जब next day अपने job पर जाता है तो उसे कोई भी पहचान दने उसका जो friend था वो senior बन चुका है कीम जब TV पर देखता है तो पिक का एक student बहुत ही बड़ा entrepreneur बन चुका है पिक ने उसे cell phone के बारे में कहा था तो उसके student ने इसमें invest किया था तो अब वो बहुत ही बड़ा अमेर बन चुका है कीम को यहाँ पता चलता है को डिरिक्टू ही नहीं वो फिर स्कूल पहुचता है स्कूल में पहुच जाने के बाद सुवान उसे दिखती है सुवान और इसकी relationship है यह उसे पता चलता है यह दोनों इसी स्कूल में बढ़ाते है कीम जो है यह music teacher है और सुवान जैसे पहले थी उसी तरह से chemistry teacher है कीम फिर इसे हक करता है जब इस स्कूल में पहुचता है उसे फिर कैंग दिखता है कैंग भी इसी स्कूल में teacher है जिस तरह से अच्छी शिक्षा बिक अपने student को देता था उसी तरह से क्यांग भी अपने बच्चों को बहुती सही तरीके से पढ़ाता है अब जैसे हमने movie के first में देखा था कि बीक और सुवान दोनों अपना घर देखने के लिए गए थे इसी तरह से कीम और सुवान भी उसी घर को देखने के लिए जाते है यह दोनों फिर से वरांडे पर बैठते है तो सुवान फिर से वही बात करती है वो कहिती कि जब हम मर जाते है तो नेक जनम में हम क्या है यह हमें दिखता है यही जो सब है यह इन दोनों के साथ हो रहा था यानि की बीख ही है, बनने के बाद वो कीम बन चुका है सुवान भी फिर से बौन होई थी और उसे चेहरे के साथ वो वापस आ चुकी है 1983 में पेक और सुवान एक दुसरे से मिल नहीं पाये थे पर इस बार कीम और सुवान एक नए जनम में मिल चुके है यह दोनों सेम ही है, इसी वज़े से एक दुसरे की डिम्स उन्हें दिखाई दे रहे होते है बहुत ही अलग-अलग टांस के साथ ही मुवी थी, पर यह बहुत ही अमेजिंग मुवी थी यही हम हमारा आज का वीडियो कम्पलीट करते है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओगा, तो प्लीज वीडियो का लाइक कर दीजिगा बहुत सारी एसी मुवी लेकर आता रहते हो, तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिविशन आइकन दबाना भी मुद भूलिए याँ कि आपको सब मुवीज मिलती रहे, हम फिर से मिलेंगे एक नई मुवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये